दोस्तों फाइनली गवर्नमेंट ने एक बहुत ही बड़ा कदम उठाया है, birth certificate को सबके लिए दोस्तों कंपलसरी कर दिया है। यानी कि दोस्तों अब आप कोई भी काम कराने जाएंगे आपको birth certificate देना पड़ेगा। वो चाहे वोटर आईडी कार्ड बनाना हुआ या फिर ड्राइविंग लाइसेंस बनवाना हुआ, पासपोर्ट बनवाना हुआ, स्कूल में एडमिशन कराना हुआ, राशन कार्ड बनवाना हुआ, कोई भी काम या फिर गवर्नमेंट योजना का लाभ ही लेना हुआ तो आपको अपना birth certificate देना पड़ेगा। अगर आपके पास birth certificate नहीं है तो आपको किसी भी योजना का लाभ नहीं मिलेगा, आप कोई भी डॉक्यूमेंट नहीं बना सकते। यानी कि दोस्तों birth certificate होना जरूरी है, गवर्नमेंट ने ये साफ कर दिया है। तो कैसे दोस्तों आप अपना birth certificate बनाएंगे, इसका क्या प्रोसेस है और गवर्नमेंट ने दोस्तों क्या कहा है, सबको जानने के लिए आपको इस वीडियो को एंड तक देखना है। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक और शेयर कर देना। दोस्तों सबसे पहले आप यहाँ पर न्यूज़पेपर की जो कटिंग है वो आप देख सकते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है, बड़ा बदलाव, देश में एक अक्टूबर से जन्म मृत्यु पंजीयन के नए नियम, सिर्फ जन्म प्रमाण पत्र से ही बन जाएंगे Aadhaar, passport, licence, voter ID. यानी कि ये सभी जो डॉक्यूमेंट है सिर्फ जन्म प्रमाण पत्र से ही बन जाएंगे एक अक्टूबर के बाद से, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों साफ साफ देखेंगे तो डिस्क्रिप्शन में लिखा हुआ है, अब आप शैक्षणिक संस्थान में एडमिशन से लेकर ड्राइविंग लाइसेंस बनवाने, वोटर लिस्ट में नाम जुड़वाने या आधार पासपोर्ट बनवाने, शादी के रजिस्ट्रेशन या सरकारी नौकरी में नियुक्ति जैसे सारे काम सिर्फ जन्म प्रमाण पत्र से करवा सकेंगे। जन्म प्रमाण पत्र इन सारे कामों के लिए एकल दस्तावेज के रूप में काम करेगा। संसद के मानसून सत्र में पारित जन्म और मृत्यु पंजीयन संशोधन अधिनियम 2023 1 अक्टूबर से देश भर में प्रभावी होने जा रहा है। यानी कि दोस्तों 1 अक्टूबर 2023 से ये सारे जो नए नियम है वो लागू हो जाएंगे। उसके बाद सबके लिए जो है ये जो birth certificate है यानी कि जन्म प्रमाण पत्र है ये कंपलसरी होने वाला है। और यहाँ पर दोस्तों देख लीजिए लिखा हुआ है, इनके लिए एकल दस्तावेज रहेगा birth certificate, आधार, पासपोर्ट, विवाह पंजीकरण, सरकारी नौकरी, शैक्षणिक संस्थाओं में प्रवेश, ड्राइविंग लाइसेंस बनवाना या फिर मतदाता सूची तैयार करना यानी कि वोटर लिस्ट, वोटर कार्ड बनवाना, ठीक है। तो ये सभी के लिए दोस्तों एकल दस्तावेज के रूप में काम करेगा birth certificate. यानी कि एक ही डॉक्यूमेंट से जो birth certificate है उसी से दोस्तों आप आसानी से सारे के सारे जो दस्तावेज है उसे बनवा पाएंगे, ठीक है। और क्या क्या बदलाव होगा वो सब भी यहाँ पर दिया हुआ है। मतलब कि ये पूरा का पूरा न्यूज़पेपर का आप कटिंग पढ़ेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, समझ गए। तो ये पूरा का पूरा नया नियम आने वाला है एक अक्टूबर से। अब दोस्तों आप यही सोचे होंगे कि आखिर आप अपना birth certificate कैसे बनाएंगे। आपका तो उम्र काफी ज्यादा हो गया है तो आपको टेंशन नहीं लेना है दोस्तों, आप ऑनलाइन ही अप्लाई करके अपना जो birth certificate है उसे बना सकते हैं। अगर आप पूरा प्रोसेस जानना चाहते हैं तो आइए मैं आपको वो भी बता देता हूं। दोस्तों birth certificate बनाने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फोन या लैपटॉप में कोई भी एक ब्राउजर को ओपन करना है और यहाँ पर सर्च कर लेना है नेशनल पोर्टल ऑफ इंडिया, ठीक है।
उसके बाद पहला लिंक आ जाएगा नेशनल पोर्टल ऑफ इंडिया, इसी लिंक के ऊपर क्लिक कर देना है। इस प्रकार से दोस्तों आपके सामने ये पोर्टल ओपन होके आ जाएगा। अब यहीं पर दोस्तों आप देखेंगे तो birth certificate लिखा हुआ दिखाई देगा, लेकिन अगर आप मोबाइल पे कर रहे हैं तो ऐसे में आपको ये नहीं शो होगा। तो आप सिंपली क्या करेंगे, यहाँ पर जो सर्च का ऑप्शन दिया है यहाँ पर birth certificate टाइप कर लेंगे, जैसा कि आप देख सकते हैं। टाइप करने के बाद दोस्तों आपको सर्च के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप इसे सर्च करेंगे, अब जिस जिस स्टेट में ऑनलाइन birth certificate अप्लाई हो रहा है उस स्टेट का लिंक यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। इन केस यहाँ पर अगर आपके स्टेट का लिंक नहीं है तो आप यहाँ पर दोस्तों अलग-अलग जो पेजेस दिया है इस पर चेक कर लेना, ठीक है। यहाँ पर चेक करेंगे तो आपके स्टेट का जो लिंक है वो मिल जाएगा, ठीक है। जैसे दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं apply for birth certificate in Rajasthan दिया है, कोलकाता का यहाँ पर दिया हुआ है और एमपी का भी दिया हुआ है। और फर्स्ट पेज पे आप देखेंगे तो यहाँ पर apply for birth certificate Maharashtra का भी दिया हुआ है, ठीक है। ऐसे अलग-अलग स्टेट का यहाँ पर लिंक दिया हुआ है। तो यहाँ पर चलिए हम क्या करते हैं, किसी एक लिंक के ऊपर क्लिक कर लेते हैं और आपको आगे का प्रोसेस दिखा देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर जो पहला लिंक है इसी के ऊपर चलिए हम क्लिक कर लेते हैं। उसके बाद आपके सामने इस प्रकार से दोस्तों जो आपके स्टेट का ऑफिशियल पोर्टल होगा ये ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर दोस्तों आप क्या करेंगे, ऑनलाइन सिटीजन सर्विसेज के ऊपर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर रूरल या फिर अर्बन जिस एरिया से हैं वो आप सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। और यहाँ पर आपको अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना है, किस जिला से आप हैं, और यहाँ पर आपको अपना लोकेशन चूज कर लेना है कुछ इस प्रकार से। उसके बाद इस प्रकार से आपके सामने ऑप्शन आएगा तो इसे आप यहाँ से क्लोज कर देंगे। और यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे ऑनलाइन बर्थ सर्विसेज दिया हुआ है, जिसके अंदर अलग-अलग जो बर्थ की सर्विसेज है वो यहाँ पर दी हुई है। यहाँ पर दोस्तों आपको करना क्या है, अप्लाई फॉर बर्थ एनएससी के ऊपर क्लिक करना है। आपके सामने दोस्तों इस तरह से एक फॉर्म ओपन हो जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। इस फॉर्म को दोस्तों आपको अच्छी तरह से जो है फिलअप करना है। कैसे आप फिलअप करेंगे इस पर मैंने पहले से ही वीडियो बना रखा है, बहुत ही आसान है फिलअप करना, ठीक है। यहाँ पर कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट अपलोड करना होगा वो भी आप यहाँ पर देख लीजिए। एड्रेस प्रूफ आपको देना होगा, ठीक है, कोई भी एड्रेस प्रूफ आप दे दीजिए। आईडी प्रूफ अपलोड करना होगा और एक एफिडेविट यहाँ पर अपलोड करना है और लास्ट में डॉक्टर का एफिडेविट। ये चार डॉक्यूमेंट लगेंगे दोस्तों birth certificate बनाने के लिए, ठीक है। यहाँ पर आप खुद देख सकते हैं। ये सब अपलोड करने के बाद आप यहाँ से दोस्तों स्क्रॉल डाउन करके नीचे की तरफ आएंगे, कैप्चा कोड को बस यहाँ पर आपको टाइप करना है और सबमिट के बटन पर क्लिक करके सबमिट कर देना है। जैसे आप इसे सबमिट कर देंगे उसके बाद दोस्तों आपका जो birth certificate है वो बन जाएगा। मीन्स इसमें थोड़ा सा समय लगता है, 15 से 20 दिन का। बनने के बाद आपने जो एड्रेस दिया है उसी एड्रेस पर दोस्तों आपका birth certificate पोस्ट के जरिए आ जाता है, समझ गए।
दोस्तों एक जरूरी बात, कई कई राज्यों में ना ये जो birth certificate है ये ऑफलाइन बनता है, ऑनलाइन नहीं बनता, ठीक है। तो आपको चेक कर लेना है, अगर पोर्टल पर लिंक दिया हुआ है आपके स्टेट का तो आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। अगर लिंक नहीं मिलता है तो ऐसे में आपको पता करके ऑफलाइन बनवाना पड़ेगा कि आपके स्टेट में कहां पर birth certificate बन रहा है, ठीक है। लेकिन सबके लिए कंपलसरी है, तो फटाफट आप लोग जो है अपना birth certificate बनवा लो। तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर कर देना। Thank you दोस्तों, बाय बाय एंड टेक केयर।